सब कैसे हैं ओके आज हम सब को पता है कि हमारा 26 जैनवरी को रिपब्लिक दे आ रहा है ये और हम सब रिपब्लिक दे का वेट करते हैं स्कूल में भी डेकोरेशन होती हैं घर में भी करते हैं सोसाइटीज में भी करते हैं तो आज शिप्रा अपनी DIY एक्टिविटी में आपको एक अच्छा सा क्राफ रिलेटिड टू हमारे रिपब्लिक दे से बनाने के तुम जा रही हूं और हम अपने इस्पेरिमेंट शुरू अपना कोई भी DIY एक्टिविटी शुरू करने से पहले क्या बोलते हैं येस तो बचापाती एक साथ मिलकर देजवाद में let us learn to fly high with yellow class DIY अब मैं आपको बताती हूं कि हम क्या बना रहे हैं हम इसमें एक ये danglers बना रहे हैं जो simple रिपब्लिक दे के हिसाब से हैं जिसमें हमारे ट्री कलर का combination है सेफरन, white and green इसको बनाना बहुत simple है मैं आपको quickly आप इसको एक single भी बना सकते हैं एक ऐसे लंबे उसमें भी बना सकते हैं आप दो hangings बना सकते हैं जैसे भी आप इसको number of इसके pieces जादा बनाके इसको एक तोरंग की तरह भी बना सकते हैं किसी भी तरह आप इसको decorate करने म room के center में टांगना चाहती हूँ या मेरा मन है से मैं अपने bulletin board के बीच में टांग हूँ तो यह मैंने single बनाया है इसे आप number आप इसका कितना भी increase कर सकते हैं इसके लिए आपको एक छोटा ribbon चाहिए मैं एक पीस की quantity आपको लगबग बता रहे हूँ एक छोटा ribbon, scale, pencil या black sketch pen मैं black use करूंगी so that यह आपको visible हो, stepler, glue और A4 size sheet, A4 में हमने tricolors ही लिए है, orange, white, green, okay, जो हमारे tricolors की color है, वो ही लिए है, हमें सिर्फ क्या करना है, हम तीनों अपनी sheets को एक साथ रखेंगे, ओके, और इन तीनों sheets को तीन-तीन cm के difference में lines ड्रॉप करने है, उसका एक तरीका यह भी है, कि हम इसको एक साथ रखें, या फिर हम एक इक करके करें, मैं अभी आपको एक इक करके बताती हूँ, जिससे आप एक साथ अगर गलती से कुछ गरबर हो जाए, बाई चाहांस आप को इस तरहां fold किया है, उसके बाद मैंने अपने scale को यहाँ पर रखा है, and तीन-तीन cm के difference पर कि मेरी strips equal size किया है, मैंने dots लगाए है, 3, 6, 9, 12, okay, so इस तरहां मुझको यहाँ पर 1, 2, 3 आज strips मिलेंगी, जैसे ही मैं इसको काटूंगी, ओके, यह अब हमें कितने बनाने हैं, उस हिसाब से danglers कितने बनाने हैं, उस हिसाब से हमें strips काटने होंगे, तो इस चीज़ का हम ध्यान रखेंगे, मैं अभी अपनी आधी A4 sheet half काट रही हूँ, कि मुझे यह पूरी sheet नहीं चाहिए, इसलिए इसको बस simply ऐसे line draw करिए बच्चों, straight straight और हम इने cut कर लेंगे, same ऐसे ही exactly हम अपनी white sheet पे भी करेंगे, same way मैं cold करेंगे, okay, ऐसे ही sheet को रखेंगे, यह पर scale रखेंगे और 3-3 cm के difference पे अपनी dots लगा लेंगे, जहां पे हम straight line draw करेंगे, and same exactly ऐसे ही हम green color में भी करेंगे, और उसके बाद हम इने, with the help of our, yes, we need scissor also, with the help of our scissor, any scissor you have, and उसको हम simply ऐसे cut कर लेंगे, same white में, green में, and orange में, simply यह strips हम ऐसे cut कर लेंगे, okay, ऐसे ही हम green की भी कर लेंगे, और हम उसको कापके रखेंगे, so हमारे पास इस तरह green, white और orange strips आ गए है, अब हम यह जो, because हम नहीं folding की थी बच्छो, तो हम इसको tear out कर लेंगे, हमारे को एक folding strip से two pieces मिल जाएंगे, तो simply just, या तो scissors से, या आपके scale से, जैसे भी आप paper cutter से, whatever way, आप comfortable हो, बस बैसे इसको tear कर लेंगे, ऐसे ही हम white का, green का, और अपना set from, जो हम color है, वो सब को tear करके separate out कर सकते हैं, and then, उसके बाद हमें simply इसको ऐसे fold करना है, और एक loop बनाना है, so you see, एक leaf की तरह हम इसको, यहाँ पर press देके और इसको ऐसे एक loop बना रहे हैं, इस loop को हम यहाँ पर थोड़ा सा glue लगा के stick कर देंगे, बस इस तरह हमने white को, green को और seffern color को, सब को इसी तरह fold करके ऐसे loops बनाने हैं, हमने यहाँ पर seffern के जादा लिये हैं, white के हमने 8 लिये हैं, और green के हमने 5 लिये हैं, so यह जितना भी number आप increase करना चाहते हैं, वो आप कर सकते हैं, हमें ऐसे loops चाहिए, simple, आप इनको ऐसे प्रेस करकी थोड़ा सा open कर देंगे, यह हूँ पिर यह clear है, मैं एक बार फिर आपको बतारी हूँ, मैंने script को separate out किया, और बस इनको end points पे join कर दिया, जैसे ही मैंने join किया, इस point को मैंने हल्का सा pinch किया, और यह मेरी इस तरह कुछ लीवाद, इस तरह हमने काफी सारी leaves बनानी है, इस तरह, बस यह हमारी काफी सारी green, white, और सेफ्रन की हमने leaves इस तरह prepare करनी है, इस तरह हमने काफी सारी अपनी leaves prepare करनी है, तरह हमने इस तरह 10 अपनी सेफ्रन कलर की, जो हमार को जादा चाहिए, पाँच ग्रीन की, और 6 हमारी white की हमने leaves तयार कर लिया है, अब या तो हम glue ले सकते हैं, बच्चो या फिर हम stapler ले सकते हैं, whatever you are comfortable, बच्चा पाटी you can take that, और हमें इसे simply यहां से join करना है, तो हम बहुत थोड़ा सा glue लगाएंगे, और दो-दो leaves के set बनाएंगे, बस इसको यहां पे रखेंगे, और ऐसे, दो leaves के हम ऐसे set बनाते जाएंगे, यह हमने white के लिए भी वैसे ही करना है, और green के लिए भी वैसे ही करना है, बस two-two leaves के हम set बनाते जाएंगे, जो leaf जैसे white की जो हमारे पास एक बचेगी, उसको हम वैसे ही छोड़ देंगे, इसके भी हमारे two sets बनेंगे, two leaves के two sets, जो one है, single वो हम उस वक्त अभी नहीं leave करेंगे, उसे हम final, जब हम सारा जोइन करेंगे, तब हम उसको use करेंगे, बस इस तरह हमको अपने leaves के sets बनाने हैं, सेफरन के भी, white के भी और green के भी, green वाला, मैंने आपके बोला, हमने five leaves ली हैं, एक हम ऐसे ही अभी, या लीव नीट ऐसे ही चोड़ रहे हैं, हम तब तक बाकी सारे रेटी कर लेते हैं, two-two के pairs में, okay, same way आपने देखा, हमने ये चोटे-चोटे अपने leaves तयार कर लिए हैं, white का set, सेफरन का set, और green का set, अब हम इने stick करना शुरू करेंगे, हमने just थोड़ा सा glue इधर अपलाए करना है, किसी एक भी side, बहुत थोड़ा सा, अभी मैं white की chain बना रही हूं, white की leaves की, पर इसको इसके अंदर push-in करते हैं, बस, push-in करते हैं, वो उससे तिक हो जाएगा, अगर आप चाहते हैं, थोड़ी सी chain लंबी रखें, तो उसको, जादा अंदर नहीं push करिए, सिर्फ हल्का सा अंदर लाए, और फिर हमने यहां white की अपनी chain बनाई, हैंने हल्का से यहां पर glue आपिस से लगाया, और मेरी, white की chain बन गई, यह थोड़ी देर में इसमें stick हो जाएगा, और बाहर नहीं निकलेगा, अगर नहीं stick हो रहा तो दोनों साइट पर थोड़ा थोड़ा ग्यू लगा दीज़े, पर थोड़ा ही लगाएंगे, बहुत जादा लगाएंगे तो paper थिन है, तो यह ना हो कि हमारा paper, यह हमारी white की chain बन दे, हमने ऐसे green के दो बनाए थे, हम इसको इधर join कर देते हैं, दोनों तरफ हलका हलका glue लगाएंगे, इसको भी इसके अंदर push कर देते हैं, इस देख हो गया उसके साथ, और एक last में single हम जो है हो, front में लगाएंगे तो हमारा वो end हो जाएगा, बस इस तरह हम chain को जोड़ दे जाएंगे, और हमारी कुछ ऐसे से chain तयार हो जाएगी, जितना हम इसे push in करेंगे अंदर, उतना ही वो थोड़ा सा कम फैला हुआ और फूला लगेगा, अगर हम इसे थोड़ा सा lose रखेंगे, तो ये थोड़ा सा ऐसे open सा लगेगा, कुछ इस तरह, इसमें मैंने इनको खुड़ा सा अच्छे से पास-पास हो कर लिया था, यहां मैंने इसे open रखा है, आप orange वाले को भी आपने अंदर push in करना है अच्छे से, बस आप blue लगाईए इस पर, और इसको इसके अंदर push in कर तेज़े हैं, बस push, जब आप उसको stick कर रहे हैं, तो ध्यान रखिए कि सब जो leaves हैं, उनकी lining जो वो size है, उपर नीचे ना हो, फिर इस पर हमने यहाँ पर glue लगाया, इसको इसके अंदर फिर push in कर दिया, जो level हैं वो same लहना चाहिए, बस हमने अंदर फिर इसमें तोड़ा सा glue लगाया, इसको भी इसके अंदर अच्छे से push in कर दिया, यह हमारा लास्ट पेटल में इसको हमने अच्छे से अंदर push in करके, इनकी सारी लीव्स को एक बार प्रेस करके थोड़ा सा शेव दे दिया, कुछ इस तरह, अब हम अपना white वाले को और green वालो को भी stick कर देंगे, बहुत अंदर push in नहीं करेंगे, बहुत हलका सा push in करेंगे अंदर, बस, सेम वे हम green वाले को भी पना stick कर देते हैं, और हमारा यह almost, रिपब्लिक दे के लिए decor त्यार है, जब यह stick हो जाए हमने ribbon लेना है, कोई भी ribbon या thread, और इसको यहाँ पे रखके, या तो आप इसे glue से stick कर सकते हैं, या मैंने इसको simply यहाँ पर staple कर दिया है, तो मेरा काम easy हो गया है, और जल्दी हो गया, stick करने में, because cloth है, paper पे थोड़ा सा time लेता है, आपने इसको ऐसे पकड़के, और यहाँ पर, जितना आपको length चाहिए, इसका half चाहिए, जितना चाहिए, बस इसको यहाँ पे इससे अच्छे से staple कर देंगे, जब आप इससे staple भी करेंगे, तो यह portion थोड़ा सा tight हो जाएगा, वोही look यहाँ पे visible है, ओके, यह बस आप यहाँ staple कर दिजे, दोनों side से, आप इसे hang कर सकते हैं, ऐसे आप और बना के एक साथ, छोटे बड़े कर सकते हैं, mix and match भी कर सकते हैं, कि बाहर last के दो बड़े हो गए, आगे के बीच में जो danglers हम कर रहे हैं, वो थोड़े छोटे हो गए, जस्त अपनी leaves को हमेशा थोड़ा सा, प्रोपरली पुश जरूर करे, वो open out हो जाएंगी, you can see your Republic Day danglers are ready, so I hope आप अच्छे से Republic Day, enjoy कीजे, अपनी duty towards your country also, अच्छे से फुल्फिल कीजे, खुब enjoy कीजे, do respect your country and Shibra is going to come back again जल्दी से विद नई और बहुत सारी DIY activities के साहँ, till then बच्छा पाठी, take care and enjoy, stay fit.